Welcome back guys to my YouTube channel. My name is Durga. You are visiting Durga Reaction में। तो आज की Reaction वीडियो होने वाली प्रज्ञा जी से है वीडियो की Israel ने सारे नियम तोड़े। तो देखते हैं कि क्या बताते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आप लोग मेरे चैनल पर न्यू है तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर करना मत भूलना, बेल आइकन पर क्लिक कर देना जिससे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। So don't wasting any time, let's get watch it.
नमस्कार दोस्तों, Hamas की आड़ में Israel Philistine में युद्ध अपराध कर रहा है, यानी सारे नियम कानून कायदे ताक में रखकर पाप पे पाप कर रहा है। अमेरिका की शह पर Israel इतना गिर गया है कि उसने मस्जिदों को निशाना बना डाला, आम लोगों के घरों पर आतंकियों की तरह बम बरसा दिए।
ओ
दोस्तों, आज की तारीख का सबसे बड़ा सच ये है कि अमेरिका के सारे पिछलग्गू देश Hamas को आतंकी संगठन कहते हैं और अरब देश जो अमेरिका के पिछलग्गू नहीं हैं वो Hamas को आतंकी संगठन नहीं कहते हैं। तो आतंकी संगठन Hamas ने Philistine पर Israel के अत्याचारों का बदला लेने के लिए और अपनी जमीन Israel के कब्जे से छुड़वाने के लिए gaza से Israel की तरफ पांच हजार रॉकेट दाग दिए। लेकिन बदले में Israel ने क्या किया? Israel ने gaza पर रॉकेट दाग दिए। Israel ने Hamas से चार कदम आगे बढ़ते हुए जहरीले और प्रतिबंधित फास्फोरस बम भी चला दिए।
ओ ओ भाई
विमानों से बम बरसाने शुरू कर दिए। gaza के रिहायशी इलाकों में बेगुनाह लोग मारे जाने लगे। क्या फर्क रह गया Israel और Hamas में? Hamas ने भी रिहायशी इलाकों पर बम बरसाए और बदले में Israel ने भी आम लोगों की जान की चिंता न करते हुए gaza शहर पर बम बरसा दिए।
सही में
Israel तो पढ़ा लिखा है, जिम्मेदार देश है, अमेरिका का चेला है। क्या अमेरिका युद्ध में आम लोगों को मारे जाने का समर्थक है? दोस्तों, अमेरिका के पिछलग्गू एक भी देश में हिम्मत नहीं है कि वो ये पूछ पाए कि Hamas तो आतंकी संगठन है, जैसा उसने किया वैसा ही Israel कर रहा है, तो फिर Israel कौन सा शांति का पुजारी है? Hamas बेरहम है तो Israel महाबेरहम है और बुजदिल भी है।
सही में
अगर ऐसा नहीं होता तो धार्मिक जगहों पर बम नहीं बरसाता। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक Israel ने gaza में कई मस्जिदों पर भी हमले किए हैं। इनमें से चार मस्जिद gaza के शती रिफ्यूजी कैंप में थी, जो पहले से ही gaza पट्टी के सबसे घनी आबादी वाले क्षेत्र में है। इजरायली सेना ने कहा है कि Hamas के gaza में रिहायशी इलाकों में ठिकाने हैं, वो यहीं से ऑपरेट करते हैं। ये पहली मस्जिद देखिए, ये तस्वीर अल सोसी मस्जिद की है। ये मस्जिद शती रिफ्यूजी कैंप में थी।
हम्म
इस पर Israel ने हवाई हमला किया है। इस तस्वीर में आप साफ देख सकते हैं कि ये पहले कैसी थी और अब कैसी है।
अब कैसी है?
ये खबर जो हम आपको बता रहे हैं दोस्तों, ये न्यूयॉर्क टाइम्स और भारत की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट दैनिक भास्कर के हवाले से है, कोई मनगढ़ंत कहानी नहीं है। दोस्तों, अब ये दूसरी तस्वीर देखिए। दूसरी तस्वीर में दिखाई दे रहा है कि शती रिफ्यूजी कैंप में बनी अल घरबी मस्जिद पहले कैसी थी और अब कैसी है। इस पर भी Israel ने मिसाइल से हमला किया है। दोस्तों, आसपास के सारे घरों समेत मस्जिदें भी राख का ढेर बन चुकी हैं।
अब दोस्तों ये तस्वीर देखिए, ये यासीन मस्जिद की है। ये वो तस्वीर है जिसे Israel ने निशाना बनाया है। सेना का आरोप है कि Hamas मस्जिद और रिहायशी इलाकों से ही ऑपरेट करता है, इसीलिए उन्होंने मस्जिदों को ही जमींदोज कर दिया है। कहीं और होता, किसी और देश में होता तो यूएन हर बात में अपनी नाक घुसेड़ता, ये बताता कि रिहायशी इलाकों पर हवाई हमला नहीं किया जा सकता।
सही में।
रिहायशी इलाकों पर बमबारी करना युद्ध नियमों के खिलाफ है, यानी यह युद्ध अपराध है। लेकिन यूएन समेत अपने आप को शांत कहने वाले देश बिलों में दुबक करके बैठ गए हैं। Israel के आम लोगों पर बम बरसाना भी पाप है, युद्ध अपराध है, और gaza के आम लोगों के ऊपर भी बम बरसाना पाप है, युद्ध अपराध है। अंतर्राष्ट्रीय अदालत में Hamas और Israel को कॉलर पकड़कर खड़ा करना चाहिए, लेकिन Israel को दंड कौन देगा जब अमेरिका नाम के सैया ही Israel को कोतवाल बनाकर बिठा चुके हैं। दोस्तों ये देखिए, ये मस्जिद एक दूसरे से कितनी दूरी पर है। हमने आपको तीन मस्जिदों के बारे में बताया। चौथी मस्जिद आशा रिफ्यूजी कैंप से दूर है, जिसका नाम अल यामुर्क मस्जिद है। ये भी बर्बाद हो चुकी है। दोस्तों Palestine और Israel के युद्ध के बीच अरब देशों में बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिल रहा है। एक दूसरे के कट्टर दुश्मन सऊदी अरब और ईरान के बीच शीर्ष स्तर पर बातचीत हो रही है। सऊदी के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने ईरान के राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी से gaza पट्टी के हालातों पर फोन पर चर्चा की है। अगर सऊदी, ईरान और इराक Palestine को न्याय दिलाने के लिए एक साथ खड़े हो जाते हैं तो अमेरिका को Israel से भागना पड़ जाएगा। अभी अमेरिका तो इसलिए निश्चित है क्योंकि जो Palestine के पड़ोसी देश हैं उनको अमेरिका और Israel ने मिलकर अपने एहसानों के नीचे दबा रखा है। जैसे मिस्र का ही उदाहरण ले लेते हैं। मिस्र Israel के बगल में है, लेकिन बहुत कम लोग ये जानते हैं कि मिस्र पहले उन अरब देशों में शामिल था जो Israel को अपना दुश्मन मानते थे। मिस्र ने Israel के खिलाफ कई जंगें भी लड़ी हैं, लेकिन जब 1973 में एक युद्ध में Israel ने मिस्र यानी इजिप्ट के इस स्वेज नहर वाले इलाके पर कब्जा कर लिया था, उसके बाद मिस्र और Israel के बीच एक समझौता हुआ था कि अगर मिस्र ये वादा करे कि Israel पर कभी हमला नहीं करेगा और Israel को एक देश की मान्यता देगा तो Israel मिस्र को स्वेज नहर वाला एरिया वापस कर देगा। फिर क्या, सात साल बाद ही मिस्र ने Israel को एक देश के तौर पर मान्यता दे दी और स्वेज नहर वाला इलाका Israel ने छोड़ दिया। मिस्र यानी इजिप्ट का पूरा कारोबार स्वेज नहर से ही चलता है। मतलब कि लाल सागर और भूमध्य सागर को जोड़ने के लिए मिस्र ने अकाबा की खाड़ी के पास से एक नहर खोदी है, जिसे होकर के एशिया के सारे जहाज यूरोप और अमेरिका की तरफ जाते हैं। एक जहाज स्वेज नहर से निकालने के लिए मिस्र लगभग एक करोड़ रुपए लेता है। तेल के साथ साथ मिस्र का बहुत बड़ा धंधा इसी नहर के किराए से चलता है। मिस्र से Israel को टेंशन बिल्कुल नहीं है। दूसरी तरफ टर्की को पहले ही नाटो देशों में शामिल कर लिया जा चुका है, इसलिए Palestine के साथ टर्की भी आसानी से खड़ा नहीं होगा।
Israel का कट्टर दुश्मन पहले संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई भी था, लेकिन 2020 में एक शांति समझौता हुआ था। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने दोनों देशों के बीच मध्यस्थ की भूमिका भी निभाई थी। इस समझौते के बाद दोनों देशों की नजदीकियां बढ़ी। इस समझौते का मकसद अमेरिका का ईरान पर शिकंजा कसना था, क्योंकि ईरान ही अरब देशों में एक ऐसा देश है जो अमेरिका को जरा भी नहीं सेकता है। ईरान पर काबू पाने के लिए अमेरिका Israel को मजबूत करता रहता है। Palestine अमेरिका को टेंशन देने वाला देश नहीं है। अमेरिका को टेंशन ईरान से है, जो अब परमाणु संपन्न होने के करीब है। ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स के मुताबिक दुनिया के 136 देशों की सेना की लिस्ट में ईरान तेरहवें नंबर पर सबसे बड़ी सेना रखने वाला देश है। ईरान की ताकत का अंदाजा ऐसे लगाइए कि 2017 में ईरान का रक्षा बजट 16 अरब डॉलर का था, Israel का 18 अरब डॉलर का। आज की तारीख में Palestine का सच्चा दोस्त ईरान है, लेबनान है, सीरिया है, जॉर्डन है, जो समय आने पर हथियार उठा सकते हैं और बाकी देश आपसी दुश्मनियां भुलाकर स्वतंत्र Palestine बनाने के लिए बात करने लगे हैं। दोस्तों, gaza के भीतर इजरायली सेना घुस चुकी है। अल जजीरा की रिपोर्ट के मुताबिक अब तक 1300 इजरायली मारे जा चुके हैं, 3400 घायल हैं।
हम्म,
Palestine में 1900 लोग मारे जा चुके हैं, gaza में 7670 घायल हैं। क्या Israel से यूएन कभी ये पूछ पाएगा कि gaza के भीतर आम लोगों के घरों पर बम क्यों बरसाया जा रहा है? Hamas तो आतंकी था, तुम तो आतंकी नहीं थे। Hamas के साथ हजारों लोगों को घुन की तरह क्यों पीस डाला? यूएन ने ही Palestine और Israel को बनाया है। यूएन को पूछना चाहिए कि आपने अरबों की जमीन पर कब्जा क्यों किया, लेकिन यूएन मुंह में दही जमा कर बैठा है।
सही में।
अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि महात्मा गांधी ने यूएन को कैसे लताड़ा था। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और पेज को तुरंत अभी फॉलो जरूर कीजिए।
तो आपने देख लिया होगा प्रज्ञा ने कैसे बताया, प्रज्ञा जी ने कितने अच्छे से बताया कि Hamas हमला करने पे लगा है तो Israel भी कम नहीं, Israel उससे खतरनाक हमले कर रहा है और Israel ने इतने सारे लोगों की जान ले ली है, मस्जिद जला दिए, वैसे ही दुश्मनी दुश्मनी में बेकसूर लोग मारे जा रहे हैं इन दंगों में और अमेरिका कुछ नहीं कह रहा है। अमेरिका को जवाब करना चाहिए, सवाल उठाना चाहिए कि आखिरकार ऐसा हो क्यों रहा है, लेकिन वो साथ नहीं दे रहा है। अमेरिका को पहले सोचना चाहिए था कि वह उनकी ज़मीन पे कब्जा आखिरकार किए ही क्यों थे। अमेरिका को शुरू से ध्यान देना चाहिए था, लेकिन नहीं, वो तो उनके साथ है। तो इन्होंने इतने अच्छे से बताया, तो आप लोग बताना कि आप लोगों को वीडियो कैसा लगा, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। और आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना मत भूलना, बेल आइकन पर क्लिक कर देना जिससे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इसी तरह आप लोग अपना प्यार और सपोर्ट मेरे चैनल पर बनाए रखना, जैसे आपने शुरू से सपोर्ट किया वैसे आगे भी सपोर्ट करते रहिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye friend.